नमस्कार, अब आप मौसम समाचार सुनिए। उत्तर भारत के राज्यों में कड़ाके की ठंड और कोहरे से फ़िलहाल राहत की खबर नहीं। मौसम विभाग ने उत्तर भारत के कुछ राज्यों में कोहरे और कोल्ड डे का रेड अलर्ट जारी किया है। वहीं रविवार को मौसम विभाग ने कुछ राज्यों में ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया है। मौसम विभाग के मुताबिक उत्तर भारत के राज्यों को अभी ठंड से राहत मिलने की उम्मीद नज़र नहीं आ रही है। मौसम विभाग ने पंजाब, हरियाणा, दिल्ली और यूपी में रविवार के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग के मुताबिक उत्तर भारत के राज्यों में अगले पाँच दिनों के दौरान घने से बहुत घना कोहरा देखने को मिल सकता है। इसके साथ ही उत्तर भारत में अगले तीन दिनों के दौरान कोल्ड डे से गंभीर कोल्ड डे की स्थिति बने रहने की आशंका जताई गई है। मौसम विभाग के मुताबिक उत्तर पश्चिम भारत के राज्यों में अगले तीन दिनों के दौरान शीतलहर से गंभीर शीतलहर की हालत बनी रह सकती है। रविवार को नई दिल्ली में न्यूनतम तापमान 8 डिग्री सेल्सियस और अधिकतम तापमान 16 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया जा सकता है। वहीं रविवार को भी नई दिल्ली में और एनसीआर के इलाकों में कोल्ड डे की स्थिति बनी रह सकती है। ओडिशा, छत्तीसगढ़, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, तमिलनाडु और केरल के कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश के आसार जताए गए हैं। हिमाचल प्रदेश में इस साल बारिश और बर्फबारी न होने की वजह से 122 साल का रिकॉर्ड टूट गया है। राज्य में सूखे जैसे हालात बन गए हैं। इस साल हिमाचल प्रदेश में बर्फबारी न होने की वजह से हरियाणा और पंजाब में ज़्यादा ठंड पड़ रही है। दोनों ही राज्यों में कोल्ड वेव का अलर्ट जारी किया गया है। बर्फीली हवाओं से पूरा मध्य प्रदेश भी ठिठुरन की चपेट में है। राजधानी भोपाल में सर्द हवाएँ चल रही हैं और बूंदाबांदी भी हुई। ग्वालियर, छतरपुर, टीकमगढ़, सतना, गुना समेत राज्य के आधे इलाके में कड़ाके की ठंड पड़ रही है। बिहार में भी सर्द हवाओं ने लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। राज्य के 30 से ज़्यादा जिलों में सीवियर कोल्ड डे को लेकर ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग के मुताबिक राज्य में अगले दो तीन दिनों तक सुबह शाम ज़्यादा ठंड और कपकपी महसूस होने की आशंका जताई गई है। राज्य के अधिकांश जिलों में 24 जनवरी तक ऐसे ही हालात बने रहेंगे। मौसम विभाग के मुताबिक 25 जनवरी को जम्मू कश्मीर के पहाड़ी इलाकों में अलग अलग स्थानों पर हल्की बर्फबारी होने की उम्मीद है। 26 से लेकर 28 जनवरी तक जम्मू कश्मीर में कुछ स्थानों पर हल्की बारिश या बर्फबारी हो सकती है। उनतीस से इकतीस जनवरी तक कई स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश या फिर बर्फबारी होने की आशंका जताई गई है। झारखंड में धुंध छंटने से तापमान में गिरावट दर्ज की जा सकती है। राज्य में बादल छाए रहने की वजह से न्यूनतम तापमान चढ़ गया था, लेकिन अधिकतम तापमान गिर गया था। अधिकतम और न्यूनतम तापमान में अंतर कम हो जाने की वजह से दिन भर ठंड का एहसास हो रहा था। मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक 20 और 21 जनवरी को धुंध कम हो सकती है। 22 और 23 जनवरी को राज्य में कई स्थानों पर मध्यम से लेकर घना कोहरा छाया रह सकता है। इसको लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। एक दो दिनों तक राजधानी का न्यूनतम तापमान 9 डिग्री सेल्सियस से नीचे रहने का अनुमान जताया गया है। मौसम समाचार समाप्त हुए। नमस्कार।